नमस्कार दोस्तों क्लास की दवा है जिसका उप्योग सर्दी जुखाम नजला और एलर्जी के लक्षणों से राहत पाने के लिए किया जाता है सरदी जुखाम, एलर्जी या नजला के लक्षण जैसे नाक से पानी बहना, नाक का बंध होना, आंखों से पानी आना, आक, नाक या गले में खुजली होना, छींक आना और शरीर पर कहीं खुजली होने पर आदी लक्षणों से राहत पाने के लिए ट्रिस सिरप का या होने पर यानि तवचा पर पुरानी खुजली की समस्या होने पर, तवचा पर, एलर्जी होने पर और तवचा पर रैशेस होने पर भी ट्रिस सिरप को लेने की सला दे सकता है मधुमक्खी या किसी अन्यकम जहरीले जानवर के काटने की वज़ा से कुई तवचा पर रैशेस, सूजन और खुजली को ठीक करने के लिए भी डॉक्टर ट्रिस सिरप को लेने की सला दे सकता है साइड इफेक्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर बच्चों में च्रिस सिरप की वज़ा से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसेंट बच्चों में च्रिस सिरप की वज़ा से कुछ सामान्य साइड इफेक्स हो सकते हैं जैसे मुँ में सूखापन होना, सिरदर्ध होना, शरीर में ठकान वसुस्ती होना, नीन अधिक आना, गले में खराश होना, दस्त होना, कब्स होना और उल्टी आने का मन होना आदी साइड इफेक्ट्स ट्रिज सिरप की वज़र से हो सकते हैं. अब हम डिसकस करेंगे की ट्रिज सिरप को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है, ट्रिज सिरप को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है, और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है, आमतौर पर दो साल से लेकर पाँच साल के बच्चों को डॉक्तर 2.5 मिलिलीटर की सलाह देते हैं और 12 साल से अधिक उम्र के व्यक्तियों को डॉक्टर 10 मिलीलीटर ट्रिज सिरप को दिन में एक बार या 5 मिलीलीटर ट्रिज सिरप को दिन में दो बार भी लेने की सलाह दे सकते हैं ट्रिज सिरप की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ बच्चों में इससे अलग भी हो सकती है इसलिए आपको ट्रिज सिरप को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही बच्चे को देना चाहिए दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले अब हम डिसकस करेंगे की ट्रिज सिरप को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए दो साल से कम उम्र के बच्चों को ट्रिज सिरप को देना रेक्मेंडेड नहीं होता है इसलिए दो साल से कम उम्र के बच्चों को ट्रिज सिरप को डॉक्तर की सलाह के बिना नहीं देना चाहिए वैसे ज्यादातर बच्चों में ट्रिच सिरप को लेने के बाद ज्यादा नींद नहीं आती है लेकिन कुछ बच्चों को ट्रिच सिरप को लेने के बाद नींद अधिक आ सकती है वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका ट्रिच सिरप से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं